तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा ESIC UDS ओफर डिविजन क्लोर्क देखें यहां पे अगर आप बैंकिंग के लिए विप्यार कर रहे हो तो आप ESIC UDC 2021 में भी अपलाई करना चाहिए इसमें थोड़ा सा है हम पे चेंजे से जैसे की एकजाम का पैटन और प्रोसेस और अल्मोस्ट से में थोड़ा थोड़ा हम पे अलग टाइप का है इसमें वही प्रिलिम्नरी भी होता है में से एकजम भी होता है और मैं आपको पूरा डिटेल्स में बताऊंगा कि एक्चुली आपको अपलाई करना चाहिए के नहीं और यहां पे काम तो बही है जैसे कि बैंक में क्लॉक काम करते हैं उस टाइप का काम है यहां पे एच एकजम पाटम के सा होगा क्या क्या सब्चेट होगा वह पूरा डिटेल्स में आपको यहां पर बताऊंगा और एक कॉंपूटर टेस्ट भी हम पर होता है जैसे हम फिलिम्नरी के बाद मेंस एकजम आपको द देखते हैं अगर आपका डाउट होता है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछते हो तो मैं एक दूसरे वीडियो में बताऊंगा कि इसका क्या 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 तो इसका मैं एक डिक्टल्स वीडियो बनाऊगा जहां पे एच सालेरी और जो भी क्राइटर है मैं आपको सब सब्सक्राइब को दो जो वीडिया उट है मुझे कमेंट सेक्शन में बताऊंगा